उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग उनकी मौत की अकले तेज हो गई हैं। पिछले कुछ समय से इड़े समबंदी स्वास्थे समस्या से जूज रहे 36 वर्षियक उनकी हाल ही में सरजरी की गई थी। जिसके बाद से उनके सेहत को लेकर सवाल उठने लगे थे। फिलहाल सोशल मीडिया और चीन में कोरियाई तानाशाह की मौत को लेकर दो अलग-अलग दावे किये जा रहे हैं। चीन में जहां किम जोंग के मरने की खबर तेजी से फैल रही है। वहीं जापान में उनके स्वास्थ होकर भूने की बात कही है। शनिवार को ही चीन में किम जोंग उनकी सेहत को लेकर सलाह देने के लिए अपनी एक टीम को भीजा, जिसमें मेडिकल विशेश गयभी शामिल है। चीन ने यह कदम ऐसे वक्त पर उठाया जब तानाशाह की सेहत को लेकर कई तरह की रिपोर्ट सामने आ रही हैं।